हे गाइस देखो अभी मैं अगर आपको बताऊँ कि कोई ऐसा स्टॉक जो लगभग 80 परसेंट गिर चुका हो, 90 परसेंट गिर चुका हो, क्या हम ऐसी कंपनी में निवेश करने की हिम्मत करेंगे? नहीं करेंगे। भाई हमारे पास इतना मतलब हिम्मत ही नहीं हो पाया कि इतना ज़्यादा गिरे हुए स्टॉक्स में भी निवेश करें। लेकिन आपको पता है जो बड़े-बड़े लोग होते हैं ना, ऐसे स्टॉक्स में ही पैसा बनाते हैं, क्योंकि उनको पता है ऑलरेडी 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट गिर चुका है, अब क्या गिरेगा, समझ रहे हो ना, अब क्या गिरेगा। अगर आप मान लो कि आपने कोई सेकेंड हैंड आपने कोई बाइक खरीदा और बाइक का रियल प्राइस था सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़, मान लेते हैं सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ में उसने खरीदा और वो बाइक बेच रहा है, मान लेते हैं कि वो बाइक बेच रहा है मान लीजिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ में। अगर आप उसको लोहे के भाव में भी अगर बेचोगे कबाड़ में ना, तो लगभग फाइव थाउजेंड रुपीज़ तो ऐसे आ ही जाएगा, समझ रहे हो ना। तो ये वैल्यूएशन निकालते हैं वो लोग। लेकिन अगर वो बाइक के वैल्यू से अगर बेचना चाहते हैं तो लगभग वो thirty to forty thousand, thirty या थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास वो बेच सकते थे। या टेन थाउजेंड में भी अगर उसने बाइक बेचा तो मैं आपको बोल रहा हूँ कबाड़े के भाव में तो आ ही जाएगा, एक एक पार्ट भी निकाल के बेचेंगे ना तो आराम से आ ही जाता, सोच लो। तो ये होता है वैल्यूएशन। तो जो बड़े-बड़े मैं आपको बताना चाहता हूँ एलआईसी के दो ऐसे फेवरेट स्टॉक है ना जिनमें हम मतलब कभी सोच ही नहीं पाएंगे निवेश करने के लिए, और एलआईसी हर महीने पैसा डबल मतलब कर ही लेता, पैसा तो छाप ही लेता वहाँ पर। पहले एलआईसी के बारे में जानने से पहले मैं आपको बता दूँ कि भाई देखो, आपको वही बिजनेस में स्टॉक्स खरीदने हैं जो आपको समझ में आता है। आपको लॉस क्यों होता है? और लगभग एलआईसी जैसे बड़े-बड़े मतलब कंपनी वो लगभग मरे हुए कंपनी से भी पैसा निकाल लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनको समझ में आता है कि हमने अपना पैसा कहाँ डाला है और कहाँ से कितना पैसा निकलेगा। हमें बस बचपन से यही सिखाया जाता है कि निफ्टी फिफ्टी और बड़े-बड़े कंपनियों में निवेश करो, बस उतना ही सही है ना। इस वजह से आज हम पीछे हैं। और वो बिजनेस में देखो, अपने पोर्टफोलियो में लगभग 10 से 15 ही स्टॉक खरीदना चाहिए, इससे ज़्यादा मत खरीदो। लिमिटेड स्टॉक रखोगे तो ज़्यादा फायदे में रहोगे, और ज़्यादा स्टॉक रखोगे तो मुझे लगता है कि आप घाटे में चले जाओगे। अब जैसे एलआईसी के बारे में बात कर लेते हैं तो 16 जुलाई को 2021 को यहाँ पर खबर आया था कि लगभग इसने जो है, यहाँ पर आपको बताया जा रहा था कि biggest public share sales in the country आपको बताया जा रहा है, बुकड रिकॉर्ड, यहाँ पर देखिएगा book record stock market profit over ten thousand crore. और ये लगभग कुछ महीने की मतलब कुछ महीने की ही आपको बात बताई जा रही है। सोच लो L I C book record ten thousand crore का प्रॉफिट, आप सोच रहे हो ना, मतलब इतना बड़ा अमाउंट तो भाई कौन बुक करता है भाई, सच सोचो। ये तो कुछ नहीं है, एक और झटका दे यहाँ पर मिलेगा आपको। थर्टी अप्रैल 2021 ही बताया जा रहा है, 2021 है, ऐसा नहीं है कि पुराने खबर आपको बताया जा रहा है। पुरानी खबर अगर मैं आपको दिखा दूंगा तो वो मतलब वो भी अच्छे ही है। यहाँ पर देख सकते हो L I C book record profit, लगभग पिछले 20 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया एल आई सी ने, और लगभग थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट बुक किया था। कहाँ से? फ्रॉम शेयर सेल से, मतलब शेयर बेच के। सोच लो मतलब कि किस कदर जो है यहाँ पर एल आई सी ने पोर्टफोलियो में प्रॉफिट बुक कर रखा। और एल आई सी का पोर्टफोलियो लगभग जो है सेवेंटी थाउजेंड करोड़ के आसपास है, सोच लो। तो एल आई सी ऐसे स्टॉक्स को खरीदता है जो लगभग मल्टी बैगर बन जाता है और वो काफ़ी अच्छा मुनाफा निकाल के देता है भाई, मतलब अंधेरे में भी रोशनी की तरह काम करता है एल आई सी के सारे स्टॉक्स। सबसे पहला stock G M R infra.
आज के रेट में आठ से नौ परसेंट भागा है। पिछले पाँच दिनों में भी लगभग देखोगे नॉर्मल था, एक महीने में फोर्टी टू परसेंट, केवल एक महीने में भी यहाँ पर देख सकते हो मतलब पचास परसेंट के आसपास रिटर्न। अब भाई बात करते हैं छः महीने की, तो छः महीने में एटी थ्री परसेंट का रिटर्न। आप देख सकते हो एक साल में तो लगभग सेवेंटी सेवन परसेंट का रिटर्न। अगर मैक्सिमम देखो तो ये स्टॉक भाई मतलब बहुत ऊपर से नीचे लेवल तक गिर चुका था। और इतना लंबा कंसोलिडेट, एक बात बताओ भाई, हमने अगर आज किसी स्टॉक को खरीदा, कल नहीं बढ़ा, तो हम तो बोल देते भाई ये कंपनी तो फालतू है, ये तो फालतू है, इसको हटाओ यहाँ से। अरे पूरे चौबीस घंटा मैंने वेट किया, कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ा ही नहीं, उल्टा घट गया, इतनी फालतू कंपनी। यही बोलते हैं ना, क्योंकि हम चौबीस घंटे भी वेट नहीं कर पाते हैं और ये लोग दस बीस साल वेट करने के लिए तैयार होते हैं। यहाँ पर देख सकते हो टू थाउजेंड थर्टीन से ये कंपनी दौड़ ही नहीं रही थी, यहाँ पर देख सकते हो आपके सामने टू थाउजेंड थर्टीन से टू थाउजेंड ट्वेंटी वन हो गया। सोच लो पाँच साल सात साल ये लोग मतलब लंबे समय के लिए रुकने के लिए तैयार होते हैं। भाई तुम दस साल बोलो मैं दस साल रुकूंगा, लेकिन प्रॉफिट तो लेके जाऊंगा। ये बड़े बड़े कंपनी ऐस इसी तरीके से करते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जी एम आर इंफ्रा में देखोगे तो यहाँ पर प्रमोटर्स ने थोड़ी बहुत हिस्सेदारी बेची थी। यहाँ पर देखो प्रमोटर्स के पास पहले 65 परसेंट था, फिर 63 कर लिया गया, 62 कर लिया गया, 61 कर लिया गया। अब देखो प्रमोटर्स ने कंटिन्यू माल बेचा है, लेकिन भाई फॉरेन वाले कुछ ज़्यादा स्मार्ट हैं, उन्होंने क्या किया, बेचने दो भाई। पहले उन्होंने 21 किया, देखो यहाँ से 20 था, 21 किया, तो यहाँ देख सकते हो twenty one point six six point कर लिया गया, 23.75 कर लिया, 25 कर लिया। भाई सोचो इन्होंने हिस्सेदारी बढ़ा ली, प्रमोटर्स ने माल बेच दिया, सोचो। और एलआईसी में भी यहाँ पर देखो डोमेस्टिक में एलआईसी ने ही सारा माल खरीद के रखा है, दो परसेंट के आसपास चाहे जो भी है, यहाँ पर एलआईसी माल खरीदा। अगर आप देखोगे डोमेस्टिक पर क्लिक करोगे तो देख सकते हो एलआईसी, मतलब बहुत बड़ा माल खरीदने के लिए माना जाता है एलआईसी यहाँ पर। दूसरा स्टॉक, ये स्टॉक देख के ना मैं आपको चैलेंज कर सकता हूँ ना कि मतलब आप डर जाते हैं कि भाई इसको खरीदूंगा नहीं खरीदूंगा, ऐसी कंपनी में कोई खरीदता है क्या, मतलब पक्का डर जाते हैं आप। पूछो क्यों। देखो ये कंपनी अगर देखोगे तो लगभग छः छः हज़ार रुपये के आसपास गई थी, फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास ये गया था। और मतलब इतनी मतलब फाइव थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक इतनी गिरावट में आपको देखने को मिला था, नाइन्टी नाइन परसेंट ये स्टॉक गिर चुका था। भाई कोई अदर ऑप्शन था ही नहीं, जिन्होंने भी यहाँ पर खरीद रखा होगा ना इस लेवल पे, वो पक्का डूब ही गए होंगे और उनका सारा पैसा भी डूब ही गया होगा। बताओ मतलब छः हज़ार रुपये का शेयर अगर आपको मिल जाए साठ रुपये में तो आपको कैसा फील होगा, है कि नहीं? बहुत बड़ा नुकसान हो गया तब तो भाई। लेकिन एलआईसी ने ऐसी कंपनियों में निवेश किया और अच्छा खासा प्रॉफिट भी बुक कर रहा है। देखो भाई आज के डेट में मतलब एक एक दिन में अगर आप देखोगे तो लगभग बीस बीस परसेंट का सर्किट। तो इनको पता है कि मरे हुए कंपनी से भी हम मतलब पैसा निकाल लेते हैं भाई, समझते हो ना। अभी जैसे कि विवेक बिंद्रा जी बोलते हैं कि भाई जो कंजूस कस्टमर होते हैं ना उनसे भी तुम पैसा निकाल लोगे, ऐसा बिजनेस स्ट्रेटेजी आपको सिखा दूंगा। तो ये उनको पता है, समझ रहे हो ना। कुछ लोग क्या होते हैं कि कुछ लोग कुछ बिजनेस करते हैं, वो दस लोगों के पास जाएंगे, भाई प्रोडक्ट ले लो ले लो ले लो ले लो, दस लोगों के पास जाएंगे, दस लोग में से एक बोलेगा हाँ भाई ले लूँगा। अब वो दूसरे दिन से वो काम करना छोड़ देगा, बोलेगा भाई इतना कौन करेगा, है कि नहीं। तो यही चीज़ होता है, आपको सील स्किल सीखना चाहिए, है कि नहीं। और यहाँ पर देखोगे तो लगभग पिछले एक महीने में स्टॉक्स ने लगभग जो है 55% का ऑयल ड्रिलिंग के लिए कंपनी काम करती है, ऑयल ड्रिलिंग के लिए, और लगभग कंपनी अभी भी लॉस में है, लेकिन फिर भी 55% का रिटर्न केवल एक महीने में। और देख लो वो भी जीएमआर भी, और पिछले छः महीने में देखो तो 128% का रिटर्न है। एक साल की बात करते हैं तो 200% का सोच लो। तो एल I C ऐसी ऐसी कंपनी में निवेश करता है और हालांकि इस कंपनी के बारे में भी मैंने आपको कई बार बता रखा, कई बार बता रखा है भाई ऐसी कंपनी के बारे में। अब यहाँ पर देखोगे तो आपको पता चलेगा G M R infrastructure, G M R infrastructure के साथ साथ ये जो मैंने आपको अबाना ऑफशोर बताया ये भी देख सकते हो। ये सारे स्टॉक्स आपको एल I C के पोर्टफोलियो में आपको देखने को मिल जाएंगे भाई। ये सारे स्टॉक्स आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, तो ये आपको एल I C के पोर्टफोलियो में देखने को मिल जाएंगे। देख लो, है कि नहीं है। तो आप भी चाहो तो इंटरनेट में जाके सर्च मार के देख सकते हो। इसीलिए बोलता हूँ कि भाई आपको जस्ट कॉपी नहीं करना है एज it is, कभी भी कॉपी नहीं करना चाहिए। हो सकता है कि आप कुछ ऐसी कंपनियों को ढूंढ लें जो लगभग आपको बहुत कम समय में ही आपको काफ़ी प्रॉफिट दे दें, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि हम खुद से ढूंढना ही नहीं चाहते भाई, हम तो दूसरे के ऊपर पूरा डिपेंडेंट है। हालांकि पैसा हमारा रहेगा लेकिन हम डिपेंडेंट किसी और के ऊपर रहेंगे। जब पैसा कमाना है तो हम खुद ही मेहनत करेंगे, लेकिन किसी और पैसे को ग्रो करना है ना तो हम खुद से मेहनत नहीं करेंगे। अजीब बात है भाई, ऐसे नहीं करना चाहिए। मैं बोलूँगा कि कभी पाँच मिनट भी अगर देते हो ना, केवल पाँच मिनट भी अगर डेली अगर आप किसी भी कंपनी के ऊपर ध्यान देते हो, रिसर्च करते हो उसके बारे में, तो भाई बहुत ज़्यादा रहेगा। एक दिन में भी अगर आप एक परसेंट भी इंप्रूव करते हो रिसर्च करने में, तो भाई एक साल में आप तीन सौ परसेंट, कम से कम तो तीन सौ परसेंट हो ही जाएगा। थ्री सिक्सटी फाइव से मुझे लगता है ले लेते हैं एवरेज, चलो थ्री हंड्रेड परसेंट आप इंप्रूव हो जाओगे। अगर साल दो साल कंपनी को अगर आपने सही तरीके से एनालाइज कर दिया तो मुझे लगता है चार पाँच सालों में तो आप आराम से अच्छे खासे वेल्थ मैनेजमेंट वाले बन जाओगे लोग। तो इसलिए बोलता हूँ कंपनी अच्छी हो बुरी हो कितना गिर गई हो, बस आप रिसर्च करो सही तरीके से और आपको उसका बिजनेस मॉडल समझ में आना चाहिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपको डीमेट अकाउंट यहाँ पर देखो तो लगभग N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। और जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे हैं, डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। एंजल अब एंजल वन बन चुका, नंबर वन बन चुका है, यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ होता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह बहुत आराम से ओपन कर सकते हैं।